नमस्कार दोस्तों, कल लखीमपुर जाते समय समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav को गिरफ्तार करके ईको गार्डन लाया गया था। ये खबर हमने आपको कल प्रमुखता से दिखाई थी, लेकिन इसी बीच में एक बड़ा घटनाक्रम हुआ क्योंकि 29 दिन से यहाँ पर उत्तर प्रदेश पॉवर कारपोरेशन के निविदा और संविदा कर्मचारी धरना प्रदर्शन कर रहे थे और एक दिन पहले ही उन्होंने जब पुलिस ने उनको रोका तो अर्धनग्न होकर के उन्होंने प्रदर्शन किया था। और अगले दिन जब akhilesh yadav यहाँ पर पहुँचे, चूँकि पूर्व मुख्यमंत्री हैं, इसलिए उनको ज्ञापन देने के लिए निविदा संविदा कर्मचारी आगे बढ़े। पहले तो पुलिस ने इनको अर्धनग्न देख करके रोका और उसके बाद समाजवादी पार्टी कार्यकर्ता भी समझ नहीं पाए कि आखिर ये अर्धनग्न कौन लोग आगे बढ़े चले आ रहे हैं जो akhilesh yadav से मिलना चाहते हैं। लेकिन जब स्थितियां क्लियर हुई तो बिजली के निविदा और संविदा कर्मचारियों ने akhilesh yadav से मुलाकात करके उनको पूरी समस्या बताई और साथ ही उनको ज्ञापन भी सौंपा। आज इसको लेकर के हमने प्रदेश महामंत्री देवेंद्र कुमार पांडे जी से पूरे घटनाक्रम के बारे में जाना कि किस तरीके से कल ये लोग गए और akhilesh yadav से मुलाकात हुई। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी आज राजधानी लखनऊ में हैं, तो उनको लेकर के बिजली के ये निविदा और संविदा कर्मचारी क्या अपील करना चाहते हैं, आइए देखिए आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण खबर और एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो ईको ग्राउंड से।
पांडे जी, उत्तर प्रदेश पॉवर कारपोरेशन के निविदा और संविदा कर्मचारी लगभग आज एक महीना हो रहा है धरना प्रदर्शन करते हुए यहाँ पर आपको। कल ईको गार्डन में बड़ी गर्मा गर्मी थी, akhilesh yadav गिरफ्तार करके लाए गए थे। क्या आपकी उनसे कुछ बात हो पाई? क्योंकि हमने देखा कि अर्धनग्न होकर के ये संविदा कर्मचारी उन तक पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, पुलिस भी रोक रही थी, बड़ी हाथापाई और हौच-पौच की पोजीशन थी। क्या घटनाक्रम रहा कल का?
कल हम लोग जैसे ही ईको गार्डन पहुँचे तो पता चला कि पूर्व मुख्यमंत्री जी को यहाँ लाया जा रहा है। हम लोगों ने ग्रुपों के माध्यम से एक संदेश दिया कि समाजवादी पार्टी की सरकार में भी बिजली के आउटसोर्स कर्मचारियों का बड़े पैमाने पर शोषण हुआ है और वर्तमान समय में समाजवादी पार्टी के मुखिया ईको गार्डन में धरना स्थल पर ही आ रहे हैं, तो क्यों ना इनसे भी अपनी बात को रखी जाए, जिसको ध्यान में रख करके लखनऊ के काफ़ी लड़के ईको गार्डन धरना स्थल पहुँचे। हम लोग माननीय akhilesh yadav जी से मिलने का प्रयास किया। पुलिस प्रशासन के प्रोटेक्ट करने के कारण मिलने में कुछ दिक्कतें सामने आने लगी। किसी प्रकार से हम लोग उनसे मिले और इस बात का संदेश देने का हम लोगों ने काम किया कि मान्यवर, आपके समय में भी हम लोगों का शोषण बहुत हुआ है और आज भी शोषण हो रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार और उत्तर प्रदेश पॉवर कारपोरेशन द्वारा जो बिजली के आउटसोर्स कर्मचारियों का लेबर का अनुबंध करके 440 वोल्ट की चलती लाइनों पर, जो ज़मीन से लगभग 15 से 20 फीट की ऊंचाई होती है, कार्य करा रहा है। ग्यारह हज़ार की लाइनों ब्रेकरों पर कार्य कराया जा रहा है, तैंतीस हज़ार की लाइनों स्विच गियरों पर कार्य कराया जा रहा है। ये तमाम कार्य जो है पावर कारपोरेशन अपने तृतीय श्रेणी के कर्मचारियों से कराता है। ऐसे में लेबर का अनुबंध करके तृतीय श्रेणी का कार्य लेना न्याय संगत नहीं है। दूसरी बात हम लोगों ने बताई कि इसी कार्य को जब सैनिक कल्याण निगम से तैनात कर्मचारियों से कराया जाता है तो उनका अनुबंध चौबीस हज़ार का किया जा रहा है और संविदाकारों के माध्यम से तैनात करके कार्य कराया जा रहा है, उन कर्मचारियों का अनुबंध ग्यारह हज़ार का किया जा रहा है, जबकि दोनों ही कर्मचारी आउटसोर्स के हैं और दोनों का कार्य एक जैसा है, एक ही है। ये आपके भी सरकार में होता रहा है और आज भी हो रहा है, जिसका हम लोग विरोध कर रहे हैं और समान कार्य का समान वेतन मांग रहे हैं। तीसरी बात हम लोगों ने बताई कि बिजली के संविदा कर्मचारी प्रत्येक वर्ष लगभग 500 से 600 दुर्घटनाग्रस्त हो रहे हैं। इसमें अधिकांश कर्मचारी मर रहे हैं, जो बच जा रहे हैं वो विकलांग होकर के दूसरे के सहारे जीवन यापन करने के लिए मजबूर हो रहे हैं। ये स्थितियां पहले भी थी और आज भी हैं। इस पर किसी के द्वारा ध्यान नहीं दिया जा रहा है, लिहाजा ध्यान दिया जाए। इससे संबंधित हम लोगों ने ज्ञापन भी सौंपा और बताया कि हम लोगों का शोषण बंद होना चाहिए और इस शोषण का जिम्मेदार सभी लोग हैं। जितनी भी सरकारें आईं और गईं, सभी सरकारों में हम लोगों का शोषण होता चला आ रहा है। वर्ष 2000 से आज तक ये शोषण पर अंकुश लगना चाहिए। जिसके बाद उनके द्वारा कहा गया है कि ठीक है, हम इस पर देखेंगे, विचार करेंगे। फिर इसके बाद ज्ञापन सौंप करके हम लोग वापस आ गए।
मनीष, जिस प्रकार से ईको गार्डन में कल यहाँ akhilesh yadav पूर्व मुख्यमंत्री आए थे, उसी तरह से आज भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी राजधानी लखनऊ पधारे हुए हैं। तो बिजली के निविदा और संविदा कर्मचारी प्रधानमंत्री मोदी से क्या अपील करना चाहेंगे?
बिजली के निविदा और संविदा कर्मचारियों को देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी से बहुत आशाएँ हैं। मैं माननीय प्रधानमंत्री जी से निवेदन करूंगा कि जिस प्रकार से आपके द्वारा तमाम योजनाएं चलाई जा रही हैं, तमाम लोगों का ध्यान दिया जा रहा है, कृपया बिजली के आउटसोर्स कर्मचारियों के तरफ भी अपनी नज़र घुमाएं और देखें कि ये बिजली के ठेका मजदूर जब खंभे पर चढ़ कर के कार्य करते हैं तो किस तरह से जल रहे हैं, किस तरह से जल करके खंभे से गिर के मर रहे हैं, किस तरह से अपंग हो करके अपना पेट पालने के लिए मजबूर हो रहे हैं। आज इन कर्मचारियों को 7600 वेतन दिया जा रहा है। क्या 7600 में किसी व्यक्ति का परिवार का गुजारा हो सकता है? इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है और मैं माननीय प्रधानमंत्री जी से ये निवेदन करूंगा और मुझे आशा भी है साथ ही साथ प्रदेश के सभी आउटसोर्स कर्मचारियों का जो बिजली विभाग में काम करते हैं उनको देश के प्रधानमंत्री जी से बहुत आशाएं हैं। उन आशाओं को ध्यान में रख करके मैं निवेदन करूंगा कि पावर कारपोरेशन द्वारा उत्तर प्रदेश में जिस तरह से विभाग के नीतियों का गला घोंटकर नियमित प्रकार के कार्यों को भी ठेकेदारी व्यवस्था के तहत कराई जा रही है, इस ठेकेदारी व्यवस्था को समाप्त कराएं। बिजली के ठेका मजदूरों को मस्टरोल व्यवस्था के तहत समायोजित कराएं तथा समान कार्य का समान वेतन दिलाने की दिशा में पहल करें या कम से कम इन कर्मचारियों को रुपया 18,000 वेतन निर्धारित कराते हुए उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा समय-समय पर जो हितलाभ दिए जाने वाले हैं उसको दिलवाएं। मौतों पर, दुर्घटनाओं पर रोक लगाएं। ईपीएफ ईएसआई में जो करोड़ों का घोटाला हुआ है इस पर ध्यान दें, इसकी जांच कराएं और जो दोषी लोग हैं इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई कराएं। यही उत्तर प्रदेश पॉवर कारपोरेशन निविदा संविदा कर्मचारी संघ लखनऊ का देश के माननीय प्रधानमंत्री जी से गुजारिश है, निवेदन है, प्रार्थना है, विनती है।